हेलो फ्रेंट्स वेलकम तुमा यूटूब चैनल समराथ एजूकेशन दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को भी सी एक थर्ड समिस्टर के एक विस है इंट्रिगेटर डिजिज मेनेजमेंट का मुष्ट इंपार्टट फाइफ क्यूशन बताने वाला हूं तो आप वीडियो पुरा दिखे गा और जो क्यूशन बता हूंगा इसमें से दो क्यूशन आपके ग्या में जरूर आएगा सब्सक्राइब का निदान कैसे पाएंगे उससे छुटकारा कैसे पाएंगे तो इसी को देखेंगे बहुत अच्छे समझ में आएग आप लोगो चली नमूने लिया जाते हैं कोई भी रोग उसका पता लगाने के लिए या उस पे निगरानी रखने के लिए क्या किया जाता है नमूना लिया जाता है किसानों वह रोग प्रबंदकों के लिए फसलों वह खेतों में रोगों का पता लगाने उनकी गतवीदियों को समझने से पहल यह महत्पूर है कि वे लागत प्रडाली और पर्यावाड़ी रूप से रोग प्रबंद का निर्ड़न ले लें कहा जा रहा है कहा जा रहा है दोस्तों कि रोग का पता लगाने के लिए वह उसकी निगरानी के लिए क्या किया थे नमूने लिये जाते हैं किसानों वर रोग प्रबंदकों के लिए फसलों वर खेतों में रोगों का पता लगाने उनकी गतिवीदियों को समझने से पहले यह महत्वपूर है कि वे लागत और प्रडाली और पर्यावड़ी रूप से रोग प्रबंदन का निड़ा ले सकें कोई कारवाई तब तक नहीं की जा सकती जब तक फसल के लिए खत्रा न हो तो यह था रोग को कैसे पता लगाने और इसका पॉइंट दोस्तों पूछेगा क्यों रोग का पता लगाने कि अपना मूना किस बीदी से लेंगे तो चार बहुत महत्पूर बीदी यह बहुत प्रश्रीद बीदी है पहला है रैंडम सेंप्लिंग रैंडम सेंप्लिंग का बते हैं दोस्तों याद रिक्षी प्रतिचेर मतलब दोस्तों 50 सेंप्लिंग तो अब दोस्तों मालीजी आप लोग का पता चल गया अब आप लोग क्या करना है इससे निदान पाना है छुटकारा पाना है तो क्या करेंगे रोगों के निधरण के पानी का है तो रोग के निधरण के बाद दूसरा कदम राइस शुटकारा पाने का होता है एकी कृत रोग प्रबंदन में उन सभी विशयों का परियोकर के रोगों का निदान कीया जाता है जो फसलों को आर्थिक छती अस्तर से नीचे रखता है दूसरा कदम क्या होता है निदान पाने का एक ही क्रित लोग प्रबंदन में उन सभी वीद्यों का प्रयोग करके रोगों से निदान किया जाता है जो फसलों को आर्थिक शतियस्तर से नीचे रखता है इसके अंतरगत कल्चरल मेकेनिकल वायलोजिकल केमिकल आधी कंट्रोल प्रबंद वीद्यों का प्रयोग भी किया जाता है तो यह था दोस्तों मेठाड आप डिटेक्शन बाई डागनासिस अब डिजीज पादप रोग का पता आप कैसे लगाएंगे उससे निदान कैसे पाएंगे तो फिर से बाद सुन लिजेगा कि रोग का पता लगाने के ल प्रबंदन की आवधारणा के पस्चात कोई कारेवाही तब तक नहीं किया सकती जब तक की फसल के लिए कोई खत्रा न हो इसकी नमूने लेने की दोस्तों चार मुख्य वीदी बहुत प्रश्रीद वीदी पला रेंडर सेंपलिंग दूसरा है पॉइंट सेंपलिंग तीसर का प्रयोग करके रोगों का निदान किया जाता है जो फसलों को आर्थिक शती अस्तर के नीचे रखते हैं जिसके अंदर के बेस रोष्च कंटूल मेतल इन वीदियों का आपस में समय create प्रयोग ता दोतों निदान पाया जाता है तो यह था दोस्तों आगे चलते हैं हो प्रतिरोद एक प्रतिरोद नियंतर होता है इसका दोस्तों एक विरोध के वह उगा कर पादप रोगा रहा होने वाले आनियों को बहुत प्रवास आली यह प्रदुसर से इसटीर शुरू अच्छी तरक सकते हैं तो प्रतिरोद रोग जंको के खिलाब कि पाउद्सों का प्रतिरोद होता है जो समधित का मादनी क्रीद प्रतिरोद тобой ध्यक्तु सब्घसिकर और इस सबसे पहले प्रयोग 103 में 215 कि यह आगिया था दो और नियंतरित होता है वर्टिकल होता है तो लोग जिन को तो यह सब्सक्राइब होना तहां एक पूर जो स्तायर होता है कि आफ बहुझाए कि या तो और नेगग सब्सक्रमında कौन करते सुन ये को लिए सारा प्रतिरोद का नियंतर होता है तो उसे रिजिस्टर कर सकते हैं अब जैकें समांफिड करते हैं वेल फट्रते है यह पाली होता है यह मौनोज्ट कर यह होता है यह एक समान होता है और यह भी बेदक होता है एक कई जिनों के द्वारा नियंत्रित होता है और जो यह होता है वर्टिकल वाला या एक जिन के द्वारा नियंत्रित होता है तो हमने अंतर देखा कि जो होरिजेंटल रेजिस्टेंस होता हुआ मात्रात्माक होता है लेकिन जो वर् प्रतिदों होता है और दोस्तों जो वर्टिकल रेजिस्टेंस होता हुआ हम यह समान होता है Karl वर्टिकल रिभेदक होता है और यह तो यह आप लोग समझे होंगे अच्छे से आगे चलते हैं पेश्ट सर्विलाइन्स निग्रानी तो समन्वित पेश्ट प्रबंधन की आवधारणा मुखेता की टाड़ूं के रोग विज्ञान और रोग जाननेता पर कारगर निगरानी पर अधारित होता है जहां भी पेश्ट निगरानी कारेकरम सफलता प्रयोक लागू हुआ है वहाँ अनावस्यक प्रयाग नासी का प्रयोक कम हुआ है बिबिन फसलों के प्रमुक पेश्टों पर नियंतरण में आर्थिक मांदन आधारित या मांदन निधारित करना बहुत बड़ा महत्पूर होता है किसी पेश्ट की गानता वह उसकी संचरण सकती पौधे की समेदन सीलता और पेश्टों की संख्या में बढ़ोतरी अनुकूली सितियों पर निर्वर करती है इसे देखती है विए समय रहते निगरानी रखना नियंतरण उपाय करने में सायक होता है इस तरह पौधे के संचरण उपायों पर लागत में कमी लाई जा सकती है पीड़क प्रबंदन द्वारा निर्गरानी कारेकराम को इस्तमाद पीड़कों की जीवन जीव विग्जान और पारिसितिगी को समझने के साधनी करूप में किया जाता है साथ ही यह पता लगाया जाता है कि पेश्टों पर पर रड़क के अन्य कौन से परभाव पढ़ते हैं नए कीटाड़ों और रोगाड़ों के पैदा होने की जानकारी पेश्टों के सहसर सियोन होने तक कि अवस्ताव पनिगरानी उनके प्राक्तिक सत्रों की भूमका बदलती प्रजातियों के प्रतिकी टाड़ों और रोगाड़ों के व्यवहार तथा उन्हें पीड़क नासी की प्रतिरोदी छमता पैदा होने की संभावनाओं को समाप्त करने के उपाए बिमारी की पीड़क नासी की परतिरोदी छमता पैदावनाओं को समाप्त करने को उपाए बीमारी की संका वाले स्थानों की पर जिए तो दोस्तों ये बो देए कि यह प्रकु सर्चट के उपाय पर लागू होने वाला करम कार्व करम है जिसमें देखा जाता है कि जह पॉधे उन पर पुष्ट का क्या निगरनी रखना तो उसी प्रक्षिया को सर्वाइललेंस कहते हैं आगे चलते हैं किटों के लिए अच्छी उच्छ विशाखता हुए दोस्तों जो किट होते हैं ये एक बार उपयोग करने से कीटों मर जाएं अगला अगला प्रयोग की गई सथा पर अस्थाइत हो अगला दोस्तो है पौधों के लिए विश्कार और श्टी कारख न हो पौधों को की नक्सान न पहुचाए अगला या लच्छ पीट को को साथ संगतता हो लावदायक जंदूर वनस्पतियों के लिए हानी रही थो दोसों इतना जल्द जल्दी मतलब बताने का है कि आज ही एक जाम है और बहुत कम टाइम बचा है अगला प्रयोग किये गए रूप में मिल्दा के अंदर इकठा होने की प्रकृति नहीं हो अग अगला किटनासी को प्रयोग करते समय तयार करते समय उसके चुड़ अत्वा फुवार स्वास द्वारा लेने का पुड़ रूप से बचाग करना चाहिए किटनासी का त्वचा से संपर्क नहीं होना चाहिए दूर गटना वस ऐसा हो जाता है तो तुरंत साबून से धो ले देना चाहिए आगे चलते हैं किटनासी का प्रयोग करते समय बीडी सीगरेट तदक खाने का पूर परित्याग होना चाहिए किटनासी के फुवारों तथा उड़ाये गए धूल कड़ों से बचने के लिए सुराच्छात्मक वस्त्रा स्वसानी अंतर पने अगला किटनासी प्रयोग नंग यात न करें अगला पॉइंट है किटनासी का प्रयोग फचल की कटाई की बीडि एक शुराच्छित अंतराल देना चाहिए अगला पॉइंट है जहां तक संभा हो किटनासी का प्रयों कीट उन विकास असील अवस्ताओं के लिए साथ किया जाए जो इसके प्रति समेधन से लिए सुछ मगराही हो अगला प्रयोग से पहले उस छेतर से किसानों स्रमिकुद अधा पसूं को अठा देना चाहिए अगला परागण करने वाले कीटों बीसेस कर मदमक्षों की रच्छा के लिए फूल लगी फिलों पर कितनासी का प्रयोग नहीं करना चा आसानी समझा देता हूँ जैसे दोस्तों माल लीजिए कि क्या होता एंट लाई एल जैसे माल लीजिए हमें ग्राफ बना रहे हैं ठीक है यह गराफ हो गया यह हो गया ETL, यह हो गया EIL, यह क्या है EIL, और एक क्या है ETL, ETL और EIL, ETL मतलब Economic Threshold Level और EIL के मतलब Economic Injury Level मतलब दोस्तों करने का, यह है कि जो पीड़क है, यहां से शुरू हुएए है, यहां तक रहेंगे तो कोई बाटक नहीं है और दोस्तों यहां तक जैसे ETL तक पहुचेंगे PDAC यहां से सुरू होंगे चलते जलते जलते जैसे ETL के पास पहुचेंगे तो दोस्तो ETL क्या करेगा इसके उपर अपना छिड़काओ कर देगा किसका छिड़काओ कर देगा दोस्तो Pasun site का 對 ताकि जो यह PDAC है वह EIL तक न पहुँच पाए तो इसी प्रक्रिया को ETL का आजाता है ETL समझ गए हैं दोस्तो कि ETL वह प्रक्रिया होती है जो पीड़कों को EIL तक पहुँचने से पहले ही कितनासी का छिड़का आउग करवा देती है दोस्तों यह हमें बताती है ETL की हमें कब कितनासी का छिड़का करना चाहिए दोस्तों जब यहां से पीड़क जो है दोस्तों जब यहां से पीड़क यहां से पीड़क चलेगा यहां से चलते हैं जब दोस्तों ETL के पास पहुँचेगा तब पता चल जाएगा कि हाँ अब हमें च्छिड़काव कर देना चाहिए अब इसके उपर जाएगा तो फसलों के आर्थिक नुकसान पहुचाएगा इसके नीजर जब तक रहेगा तक तो हम लोग च्छिड़काव नहीं करें खिरनासी का लेकिन यहां पहुचेगा तो हम लोगों को पता चल जाएगा कि हाँ अब नुगसान पहुचाएका फिर दोस्तो यहां उपर क्या होता है उपर उपर होता है EIL यदि इसके पार होके EIL दक पहुच गया एको नामे पिंजरी लेवा लिया आर्थिक छती अस्तर तक तो दोस्तो उस फसर को बचाना मुम्गिन नहीं होता है मतलब बहुत ही मुश्किल होता है तो यही होता है ETL का मतलब होता है कि कितनास को किवा संख्या जिसे 8, 36 अश्तर तक पोछने से पहले कितनासी का प्रयोग कर दिया जाता है उसी का जाता है ETL EIL क्या होता है EIL एक दोस्तों सीमा होती है उस सीमा को का आता है EIL तो उम्मिद करते हैं अभी तेक मैंने जीत आता है समझ में होगा वीडियो अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक कीज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा और उमीद करते हैं आप लोगे यहां बहुत अच्छे से जाएगा धन्यवाद जहिन हाँ दोस्तों आप लोग एक बार बता देता हूँ आप लोग कंट्रोल मेथड में सब कंट्रोल पर लिजएगा जैसे बायोजिकल कंट्रोल इन तीन वसे यह कंट्रोल आप लोग को जरूर देखने को मिल जाएगा और कटेगरी याप पेष्ट मैंने आप लोग बता दिया है कटेगरी याप पेष्ट पर लिजएगा और दोस्तों पढ़ लिजेगा इंपार्ट सारी एडवांटेज आफ आइडियम और आइडियम और दोस्तों आइडियम का अब्यक्टिव और आप लोग पढ़ लिजेगा अभी मैंने जो बता है कीट नासी का प्रयोग करते समय हमें क्या कैसा जाने रखने चाहिए अच्छे मैंने 20 क्यूसियों बताएं उसको जरूर पढ़ लिजेगा तो उतना पढ़ लेंगे आप लोग अच्छा खासरी गाम चला जाएगा उमीद करते हैं मैंने जितना भी बताएं आप लोग सब समय में आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर की दिएगा धन्यमात जहिन